नमस्कार, नमस्ते। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम चमेली की इस नई प्रस्तुति में मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा तहे दिल से आप सबका स्वागत करती हूँ। हिंदी दिवस मनाने जा रहे हैं और हमारे सभी दर्शकों को हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। 14 सितंबर हर साल हिंदी दिवस मनाया जाता है, लेकिन इस साल कुछ खास है। इस साल हम मनाने जा रहे हैं 75 Years of Hindi Diwas। 14 सितंबर 1949 को पहली बार जब हमारे संविधान ने हिंदी को राजभाषा के रूप में रिकॉग्नाइज किया, तब से लेकर एक बहुत लंबी जर्नी रही है हमारी भाषा की। वैसे आज हम ये समझना चाहते हैं कि भाषा होती क्यों है, भाषा का अस्तित्व, उसका अर्थ क्या है। आपसे बात करना, अपने विचारों का आदान प्रदान करना, अपने इमोशंस को व्यक्त करना, तो हिंदी ही क्यों? हिंदी ही ऐसी एक भाषा क्यों है जो राजभाषा के रूप में नियुक्त हुई है और हमारे दिल के आज इतने करीब है। वो कहते हैं ना, हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। इसी भाषा के बारे में, हिंदी भाषा के बारे में, हिंदी दिवस को आज मनाने हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है दो बहुत खास मेहमान, जिनसे आज हम आपका परिचय कराएंगे और हिंदी के बारे में बात करके हमें हमारी भाषा को लेकर जागरूक कराने की ये जो कोशिश है दूरदर्शन यादगिरी की, आज उससे आपकी मुलाकात कराएंगे। मैं स्टूडियो में स्वागत करना चाहूँगी डॉक्टर बी बालाजी का। आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में और हिंदी दिवस की बहुत शुभकामनाएं।
नमस्कार। जी।
अ, मैं डॉक्टर बालाजी के बारे में बता दूं कि ये मिश्र धातु निगम अ, में हिंदी डिपार्टमेंट में एज मैनेजर नियुक्त हैं। चौदह साल से राजभाषा के ये बहुत करीब रहे हैं। राजभाषा की सेवा में मिश्र धातु निगम में ये बहुत कार्यक्रम ऑर्गेनाइज करते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल हमारी क्या डिमांड है भाषा को लेकर, इससे काफ़ी क्लोजली जुड़े हैं और 10 साल बतौर शिक्षक रहे हैं ये। हिंदी में इन्होंने एमए, एमफिल और पीएचडी कर रखी है, तो भाषा, हिंदी भाषा इनके दिल की बहुत करीब है। आज ये हमसे बात करने जा रहे हैं हिंदी दिवस के बारे में और इसकी हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में क्या मान्यता है, देश में इसकी क्या खासियत है, इसके बारे में आज हम आपसे सुनना चाहेंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते।
नमस्ते। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर ऋषभ देव शर्मा जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है ऋषभ जी दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में। ये एक इंटेलिजेंस ब्यूरो के ऑफिसर रह चुके हैं और दक्षिण भारतीय प्रचार सभा मद्रास के ये प्रोफेसर रहे हैं। मौलाना आज़ाद राष्ट्रीय उर्दू विश्वविद्यालय से भी ये जुड़े रहे हैं।
इन्होंने चौदह काव्य संग्रह, बारह आलोचना ग्रंथ और आठ वैचारिक निबंध संग्रह लिखे हैं। काफ़ी इनकी एक किताब आई थी अभी, हिंदी के बढ़ते कदम, जिनके लिए इनकी काफ़ी सराहना हुई है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को पीएचडी, डीलिट और एमफिल कराने में ये सूत्रधार रहे हैं। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है ऋषभ जी। आपसे हम हिंदी दिवस के बारे में बहुत सारी बातें करना चाहेंगे, सुनना चाहेंगे कि हिंदी दिवस हमारे आम जनता के लिए आज की डेट में क्या मायने रखता है।
नमस्कार।
तो आप दोनों से ही मैं ये प्रश्न करना चाहूँगी। बालाजी, आप सर आप बताइए कि हिंदी दिवस कब शुरू हुआ? जैसा हम जानते हैं चौदह सितंबर, बट किन कारणों की वजह से ये चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है? कब इसकी शुरुआत हुई और क्यों?
जैसे कि आप बता रही हैं कि 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, लेकिन इसकी काफ़ी लंबी परंपरा रही है।
जी। अच्छा।
आज़ादी से पूर्व से ही आ, हिंदी को लेकर के काफ़ी चर्चाएं चलती रही है।
जी।
और आ, मैं यहाँ पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को याद करना चाहूँगा कि उन्होंने एक शैक्षणिक सम्मेलन में उन्नीस सौ सत्रह में गुजरात के भरूच में ये प्रस्ताव रखा कि आने वाले समय में जब देश आज़ाद होगा तब हमें किसी एक भाषा में काम करना होगा।
जी। अच्छा। जी। बिल्कुल।
तो उन्होंने उसी समय यह प्रस्ताव रखा कि हमें हिंदी में काम करना चाहिए और हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में प्रोत्साहित करना चाहिए और आगे ले जाना चाहिए।
अच्छा। जी।
1917 में शैक्षणिक सम्मेलन में उन्होंने विचार रखा और फिर 1918 में दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा की उन्होंने स्थापना की और क्योंकि दक्षिण में हिंदी के प्रचार प्रसार की उस समय आवश्यकता उन्होंने महसूस की।
जी। जी। अच्छा। ज़रूरत थी। जी।
और फिर उन्नीस सौ उनचास में जब संविधान बन रहा था उस समय कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने एक समिति थी, भाषा की समिति।
जी। अच्छा।
और मैं चमेली के दर्शकों को ये बात बताना चाहूँगा, क्योंकि हम तेलुगु प्रदेश से आते हैं और तेलंगाना में रहते हैं तो जानकर अच्छा लगेगा इन लोगों को कि जो भाषा की पहली समिति बनी थी उसके अध्यक्ष श्री आदरणीय मोटूरी सत्यनारायण जी थे, जो कि तेलुगु भाषी हैं।
जी। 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 अच्छा। ओह!
उनकी अध्यक्षता में भाषा पर चर्चाएं हुई और संविधान सभा ने एक मत से यानी सब सर्वसम्मति से आ, हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया और वो तारीख है 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास।
अच्छा। जी। अच्छा।
उसके स्मरण में हम आ, हिंदी दिवस मना रहे हैं।
जी।
उन्नीस सौ तिरपन से हम हर वर्ष हिंदी दिवस मना रहे हैं और ये एक तरह से राजभाषा का जन्म दिवस है।
अच्छा। जी।
हिंदी का हम संपर्क भाषा कहते हैं, राष्ट्रभाषा कहते हैं, कि राजभाषा के रूप में जन्म दिवस मनाते हैं और उसके स्मरण में हम हर वर्ष अखिल भारतीय स्तर पर हिंदी दिवस मना रहे हैं।
अच्छा। जी। आपने एक बहुत अच्छा पॉइंट रेज किया है, जैसे भारत एक बहुत ही बहुभाषी देश है, यहाँ पे कई सारी भाषाएं हैं। ज़्यादातर हम देखते हैं कि हिंदी नॉर्थ में बोली जाती है, नॉर्थ के स्टेट्स में, दक्षिण के you know क्षेत्रों में हिंदी, क्योंकि यहाँ की रीजनल भाषाएं इतनी स्ट्रांग है, तो यहाँ पे हिंदी थोड़ी कम बोली जाती है नॉर्थ के कंपैरिजन में, या मेरा ऐसा मानना है, हो सकता है मैं गलत हूँ। तो इस पूरे जो देश को जोड़ने में और बहुभाषी जो रीजनल languages का, इसमें हम कोई कॉन्फ्लिक्ट ना आए या फिर हिंदी उस पर हावी ना हो जाए, रीजनल भाषाओं को साथ लेकर हिंदी को उस स्तर पर लाने में हिंदी दिवस की क्या मान्यता है, या फिर किस तरह से हम इन सारी भाषाओं को एक साथ लेकर चलते हैं, इस पे थोड़ी सी आप अपनी प्रकृति बताइए। जी ऋषभ जी।
देखिए पूनम जी, आपने बहुत ही व्यापक प्रश्न किया है।
जी।
और बड़ी एक मौलिक या कहें कि बेसिक बात जो है वो कही कि भारत एक बहुभाषिक देश है।
बिल्कुल।
अभी 2011 की जो जनगणना के आंकड़े आए हैं उससे पता चलता है कि हमारे यहाँ मातृभाषाओं के रूप में, मदर टंग्स के रूप में उन्नीस हजार से ज़्यादा
जी। उन्नीस हजार?
कोड जी,
उफ। <laughs>
जिनमें से इतने यानी उन्नीस हजार से ज़्यादा जो मातृभाषा के कोड हमारे पास देश में विद्यमान हैं, और इनमें से 121 जो हैं भाषाएं ऐसी हैं जो दस हजार से अधिक, दस हजार या उससे अधिक लोगों द्वारा बोली जाती हैं।
जी। बाप रे, अच्छा।
और इन 121 में से 22 भाषाओं को हम संविधान की दृष्टि से अगर कहें तो भारत की भाषाएं या भारत राष्ट्र की भाषाएं कहते हैं।
जी। जी।
हमारे संविधान में एक आठवीं अनुसूची है, अष्टम अनुसूची।
जी।
इस आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं आज हैं और इसका जो शीर्षक है वह है राष्ट्र की भाषाएं, languages of nation.
जी। जी।
Nationallanguage नहीं कह रहा है संविधान, वो इन सब भाषाओं को राष्ट्र की भाषाएं मानता है।
एक को, जैसे हमारे पास एक राष्ट्रीय फूल है, एक राष्ट्रीय पक्षी है, एक राष्ट्रीय ध्वज है, एक राष्ट्रीय पशु भी है,
जी। जी।
हा?
जी।
लेकिन जब हम भाषा की बात कर रहे हैं तो हम राष्ट्र की भाषाएं के रूप में आज 22 भाषाएं बताते हैं।
अच्छा।
ये तो आज की स्थिति है जो हमारे संविधान में है कि भारत राष्ट्र की भाषा के रूप में, भाषाओं के रूप में जो है वह 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त है और <coughs> यह संख्या बढ़ भी सकती है, बढ़ती रही है।
जी। जी। जी।
इधर 2004 के बाद से थोड़ा सा अंकुश उस पर लगा हुआ है, वो एक अलग विषय है।
ठीक।
लेकिन जो बहुभाषिकता वाली बात आप कह रहे थे, अब मैं फिर वापस वहां लौटता हूं। इस बहुभाषिकता के कारण भारत को भाषाओं का अजायब घर कहा जाता है। एक म्यूजियम है, एक जू है भा, भाषाओं का, और इसीलिए जितने अध्ययन हैं भाषा संबंधी वे सारे भारत में संभव हैं और यहाँ अलग-अलग स्तर हमारी भाषाओं के हमें प्राप्त होते हैं।
जी। जी।
लेकिन जो खास बात है वह यह है कि बहुत पीछे अगर हम न भी जाएं तो भी अगर अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वाधीनता संग्राम की बात करें,
जी। अच्छा।
जिसमें हम झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को याद करते हैं, हम इतिहास की किताबों में ये पढ़ते आए हैं कि यह भारतीय स्वाधीनता का पहला संग्राम था,
जी। बिल्कुल।
लेकिन यह एक ऐसी क्रांति थी जो विफल हो गई और जिसे फिर गदरिया विद्रोह इसीलिए कुछ लोगों ने कहा।
जी। जी।
सफल विद्रोह क्रांति होता है, असफल क्रांति विद्रोह होती है।
विद्रोह होता है।
तो ये इसके असफल होने के क्या कारण थे, इस पर जब विचार किया गया तो भारत के जिसे कहें कि विचारकों ने, नेताओं ने, सामाजिक और राजनीतिक आंदोलन के अगुवाओं ने ये महसूस किया कि इसके पीछे एक बड़ा कारण लैक ऑफ कम्युनिकेशन था।
अच्छा। जी। ओह!
अगर आप चाहते हैं कि पूरे भारत में, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण सब जगह एक साथ एक आंदोलन खड़ा हो जाए,
बात तो सही है।
तो उसके लिए हमें एक सशक्त संप्रेषण की जो चैनल है उसकी जरूरत है।
बिल्कुल। जी, बिल्कुल।
और इसीलिए यह महसूस किया गया कि स्वतंत्रता आंदोलन जो चलाया जाए उसके लिए हमें एक भाषा की आवश्यकता है।
जी।
बिल्कुल।
ये भाषा कौन सी हो सकती है? अभी डॉक्टर बालाजी 1917 के गांधी जी के जो प्रस्ताव हैं उसकी चर्चा कर रहे थे, उसमें उन्होंने कुछ कसौटियां बताई।
जी।
एक प्रस्ताव, खुला प्रस्ताव था सबके सामने कि आप मेरे इन सवालों का जवाब दे दीजिए कि भारत की राष्ट्रभाषा, यानी उस समय स्वतंत्रता आंदोलन की एक भाषा
जी। जी। भाषा।
कौन सी होनी चाहिए।
जी।
और उसके लिए सबसे पहली चीज थी कि वह भाषा अमलदारों के लिए आसान हो।
बिल्कुल।
जिन लोगों को किन्हीं योजनाओं को जनता के बीच में लेकर के जाना है उनके लिए वो आसान होनी चाहिए।
ट्रू।
फिर एक चीज ये थी जो बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण है, अभी आपने शुरू में ही कहा भाषा क्या होती है, क्यों होती है, क्या करती है।
हाँ।
हम भाषा से संप्रेषण का, ए, अपने विचारों के आदान प्रदान का ए, काम लेते हैं।
बिल्कुल।
हम भाषा के द्वारा अपने विचारों को छिपाने का भी काम करते हैं। हा? तो ये तो प्रकटीकरण और छिपाना ये तो दोनों हैं ही, लेकिन एक चीज ऐसी है जो अपने आप भाषा के साथ चलती रहती है और वह है मेरी संस्कृति, मेरे आचार विचार, मेरा वैचारिक दर्शन, मेरी पूरी की पूरी जो विरासत मुझे मिली हुई है वो मेरे एक एक शब्द से प्रकट होती है।
वेरी ट्रू। बहुत सही बात। बिल्कुल। इसीलिए तो हम मदर टंग कहते हैं कि हम जब चाहते हैं कि हम अपने बच्चों को अपनी संस्कृति के बारे में, अपने कल्चर के बारे में जब उन्हें कुछ सिखाएं, तो जाहिर है हम अपनी मातृभाषा में, हम जो भाषा में सोचते हैं, आप जैसे शांति से भी अगर बैठो तो आप ज़्यादा करके अपनी मदर टंग में ही आप सोचोगे, अपने आप से भी जब बात करोगे तो यही भाषा जो है अपने दिल के एकदम करीब होती है और अपनी संस्कृति को आगे ले जाने में आ, काम आती है।
हाँ। हाँ, तो इसीलिए गांधी जी ने जो दूसरी कसौटी दी वह थी कि वो भाषा ऐसी होनी चाहिए जिसमें भारत का सांस्कृतिक, आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक सारा का सारा जो विचार दर्शन है वह संप्रेषित किया जा सके।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
फिर उन्होंने ये कहा कि वो ऐसी भाषा होनी चाहिए, क्योंकि हम युद्ध में हैं, स्वतंत्रता संग्राम में थे, युद्ध के बीच में आप कितने लोगों को नई भाषा सिखाएंगे,
जी। जी। हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को।
तो जिसे ज्यादा से ज्यादा लोग पहले से जानते हों ऐसी भाषा होनी चाहिए।
बिल्कुल। हाँ।
अब हिंदी के साथ और भी दो कसौटियां हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा इस विषय पर चर्चा करूं कि हिंदी को ये इससे बड़ा बल मिला, क्योंकि हिंदी जो है, जिन्हें आज हम हिंदी भाषी राज्य कहते हैं, उस पूरे भारत के जो यानी लगभग आधा भारत है, लगभग आधा भारत जो है वह किसी न किसी बोली के रूप में हिंदी का प्रयोग करता है।
जी। बिल्कुल। हाँ, कहते हैं। जी। हम्म।
जब हम हिंदी कहते हैं तो केवल ये खड़ी बोली हिंदी या मानक हिंदी नहीं जो मैं बोल रहा हूं, बल्कि इसमें भोजपुरी भी शामिल है,
जी। किसी भी रूप में। अच्छा।
हा? इसमें साहित्यिक दृष्टि से हम कहें तो मैथिली भी है, हालांकि अब मैथिली को अलग भाषा का दर्जा हमारे आठवीं अनुसूची में प्राप्त है बाईस भाषाओं में से।
जी।
लेकिन जो हिंदी का एक, जिसे आप कहें कि पूरा का पूरा भाषा मंडल है, उसमें कम से कम बीस बोलियां जो पांच उपभाषाओं के रूप में वर्गीकृत हैं वो शामिल हैं, और ये भारत के मैप के आधे हिस्से को ढकती हैं।
जी। जी। अच्छा।
अब जो आधा हिस्सा बचता है उस आधे में से भी आधे से ज्यादा हिस्सा ऐसा है जो इन बोलियों के पास का हिस्सा है।
अच्छा।
यहां आप राजस्थानी बोल रहे हैं और उसके बराबर में गुजराती बोल रहे हैं।
जी।
यहां आप बिहार की कोई बोली बोल रहे हैं, उसके बराबर में आप उड़िया या बंगला बोल रहे हैं।
ट्रू।
तो ये जो उड़िया वाले हैं, ये जो बंगला वाले हैं, ये जो गुजराती हैं, इनके लिए हिंदी सीखने की उतनी जरूरत नहीं होती।
जी।
सामान्य व्यवहार के लिए सहज रूप में भले ही हिंदी की संप्रेषणीयता, जिसे हम कहते हैं डेंसिटी ऑफ कम्युनिकेशन, वहां कुछ कम होगा, लेकिन है कुछ ना कुछ।
जी। थोड़ा बहुत, हाँ, जी।
इसके बाद अगर आप इन दोनों हिस्सों को हटा दें तो जो हिस्सा तीसरा बचता है छोटा सा,
जी।
जिसे हम आमतौर से दक्षिण भारत के कुछ प्रांतों के रूप में पहचानते हैं, या थोड़ा नॉर्थ ईस्ट का कुछ हिस्सा हो सकता है, ये जो हिस्सा है यहां हिंदी की संप्रेषण क्षमता यदि आप जीरो से टेन, शून्य से दस के स्केल पर नापें तो थोड़ा कम है।
जी। जी। कम है, वो तो है।
इस हिस्से को ही हमें हिंदी सिखानी थी।
<laughs>
आ? और आप देखें सौ साल से ज्यादा हो गए हैं गांधी जी के उस आंदोलन को, जो भाषा आंदोलन उन्होंने शुरू किया, अभी तक हम इत, इस छोटे से हिस्से को, जो लगभग शायद पंद्रह प्रतिशत हो, या बालाजी मुझे ठीक करेंगे, उतने हिस्से को भी अभी तक हम पूरी तरह हिंदी नहीं सिखा पाए हैं।
जी। जी। नहीं कवर कर पाए।
तो हिंदी के पक्ष में ये एक बड़ी चीज जाती थी कि भारत के लगभग अस्सी पिचासी प्रतिशत लोगों को आपको अलग से सिखाने की आवश्यकता नहीं थी।
जी जी। और उस समय हमारा पर्पस अलग था। जैसे आप बोल रहे हो, गांधी जी ने एक बताया था कि भाषा चाहिए हमें आज़ादी की लड़ाई में सबको एकजुट करके उस उस हिंदी भाषा में अपनी आज़ादी की गुहार लगाने के लिए। अब चूंकि हमारा पर्पस अलग है, अब हम चाहते हैं कि हिंदी एज अ भाषा पूरे देश को सामाजिक तरीके से, एक बिजनेस के पर्सपेक्टिव से, काम के पर्सपेक्टिव से, या अपनी संस्कृति को ही आगे ले जाने के पर्सपेक्टिव से जोड़ कर रखें। आज हमारा पर्पस अलग है, तो हमें हिंदी भाषा को भी उस नज़र से देखना चाहिए। तो डॉक्टर बालाजी, और आपने इतने अच्छे पॉइंट्स बताए, जैसे राजभाषा मतलब राष्ट्र की भाषा है, मुझे भी करेक्ट करना चाहिए अपने आप को कि कोई एक भाषा के प्रति हम बायस नहीं है।
नहीं नहीं, इसीलिए हम ये कहते हैं कि 14 सितंबर हिंदी दिवस की तुलना में भारतीय भाषा दिवस अधिक है।
तो जी।
यदि हमारे संविधान की एक धारा हमें ये कहती है कि भारत संघ की राजभाषा हिंदी होगी, देवनागरी लिपि में लिखी जाएगी, अमुक अंक इसके लिए इस्तेमाल होंगे, वहीं अगली धाराएं यह भी कहती हैं कि उसी उसी दिन पास हुआ है वह भी कि भारत के अलग-अलग जो राज्य हैं, प्रदेश हैं, वे अपने लिए अपनी राजभाषाएं चुन सकते हैं और उन्होंने चुन रखी है।
जी। जी। अच्छा। जी। बिल्कुल।
तो इन ये सारी की सारी भारतीय भाषाओं के सम्मान का और राजभाषा के रूप में सारी भारतीय भाषाओं की स्वीकृति का जो है दिन है, और इसीलिए हिंदी दिवस सही अर्थ में भारतीय भाषा दिवस है।
बिल्कुल। <laughs> बहुत ही ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है हमें अंडरस्टैंड करने के लिए कि हिंदी एक ऑफिशियल language है जो हम चाहते हैं कि पूरे देश में हमें जोड़ कर रखे as a medium of official communication. However हमारे पास ये फ्रीडम है, ये फ्लेक्सिबिलिटी है, ये आज़ादी है कि हम अपनी जो राजभाषा है, जो स्टेट की language है, उससे भी उतना ही जुड़े रहें, उतना ही उसे अपने आप में हम आ, बोलने की, उतारने की कोशिश करें, बट हिंदी को हम as a official language accept करें और उसे आगे प्रोत्साहित कर कर, क्योंकि बालाजी सर ये मैं आपसे भी पूछना चाहूँगी, क्योंकि आप एक कॉरपोरेट सेटअप, एक आप स्ट्रक्चर्ड ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़े हैं जहाँ पर आमतौर पे हम आजकल इंग्लिश ही ज़्यादा बोलते हैं, बट वहाँ पर एक डिपार्टमेंट है जिसमें हिंदी का जो डेडिकेटेड डिपार्टमेंट है, आप उसमें मैनेजर हैं, आप काफ़ी सारे आप कार्यक्रम करते हैं हिंदी भाषा को अपने एम्प्लॉयज़ तक लेकर जाने के लिए, आप एजुकेशन से भी जुड़े हैं, कई सारी संस्थाओं में जाकर आप हिंदी भी प्रचार करते हैं। तो मुझे ये बताइए कि इस तरह के स्ट्रक्चर्ड एनवायरनमेंट में, एक कॉन्स्टिट्यूशनल दायरे में रहकर किस तरह से हिंदी दिवस या हिंदी की जो मान्यता है या हिंदी को आगे ले जाने में आपने रेजिस्टेंस देखा या एक एक्सेप्टेंस देखा, किस तरह से वो एम्प्लॉय का you know होता है, अच्छा ठीक है हिंदी है, हाँ ठीक है हिंदी दिवस है, चलो चलो मना लेंगे, फिर पूरा साल हम हिंदी कुछ नहीं करेंगे, बट आप एक डेडिकेटेड काम कर रहे हैं, तो ये जर्नी के बारे में हमें बताइए।
पूनम जी, आपने बहुत अच्छा सवाल यहाँ पे उठाया है ऑफिशियल language के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आ, हम ऑफिस के बाहर की जो हिंदी है वो हम आम बोलचाल की भाषा हिंदी है, उसमें हम बाज़ार में भी हिंदी में बात करते हैं और काम चलाते हैं।
जी। जी।
लेकिन जब कार्यालय में आते हैं तो वहाँ पे एक पर्पसफुली काम करते हैं।
बिल्कुल।
एक पर्पस होता है कि ये काम हमें करना है और अपने हर एक कार्यालय के अपने अपने स्ट्रक्चर्स होते हैं, अपने अपने काम के तरीके होते हैं।
जी।
चूँकि मैं पिछले चौदह वर्षों से एक प्रोडक्शन कंपनी में काम कर रहा हूँ, दो कंपनियों में, बीडीएल में और फिर अभी मिश्र धातु निगम लिमिटेड में, तो यहाँ पर कुछ अलग माहौल है क्योंकि अधिक काम प्रोडक्शन का होता है और फिर जो अलग कारपोरेट सेक्टर होता है वहाँ पे कागजी कामकाज होता है।
जी। जी। अच्छा। जी। जी।
तो जैसे कि अभी आपने संविधान की बात की है तो मैं यहाँ पर संविधान के बारे में भी थोड़ी जानकारी यहाँ रखना चाहूँगा कि संविधान में चार जगह पर ऑफिशियल language या भारतीय भाषाओं के बारे में चर्चा की गई है।
अच्छा।
भाग पाँच, भाग छः और भाग सत्रह और अष्टम अनुसूची।
जी।
भाग पाँच में पार्लियामेंट की भाषा, संसद की भाषा के बारे में चर्चा की गई है।
अच्छा।
मैं मैं ये कहना चाहूँगा कि जो ऑफिशियल language है बहुत ही डेमोक्रेटिक वे से, प्रजातांत्रिक रूप में लोकतंत्र की हमारी व्यवस्था है, तो उस उसे ध्यान में रखते हुए ही ये सारे चरण बनाए गए हैं।
जी। जी। जी।
तो संसद में किस भाषा में चर्चा होगी, हिंदी में होगी, मातृभाषा में होगी, या फिर जो वहाँ पे प्रतिनिधि जनता के प्रतिनिधि चुनकर जाते हैं वो अपनी भाषा में वो बात करना चाहते हैं तो उसकी भी वहाँ पे व्यवस्था है।
अच्छा। जी।
उसके बाद भाग छः में आर्टिकल 210 में कहा गया है कि आप स्टेट असेंबली में, विधानमंडल में किस भाषा में आप बात कर सकते हैं, राज्य की भाषा में बात कर सकते हैं।
अच्छा।
फिर वहाँ पर भी प्र, प्रजा के प्रतिनिधि जो है वो आ, हिंदी में, अंग्रेज़ी में या अपनी मातृभाषा में बात रख सकते हैं, ये व्यवस्था है।
अच्छा, अपनी।
फिर अब आते हैं हम राजभाषा की तरफ, जो मुख्य विषय आज का है।
जी।
भाग सत्रह के अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक
सत्रह।
जी।
राजभाषा के विस्तार से चर्चा की गई है।
अच्छा।
तीन सौ तिरालीस में ये कहा गया है कि देवनागरी लिपि में, इसके पहले प्रोफेसर ऋषभदेव शर्मा जी भी इस ओर इशारा कर रहे थे, तीन सौ तिरालीस में कहा गया है कि देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली हिंदी भारत की राजभाषा है और प्रशासनिक प्रयोजन के लिए जिन अंकों का प्रयोग किया जाएगा वे अंक होंगे भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप।
जी। अच्छा।
जो हमारे गाड़ी पर जो नंबर लिखे हैं वे, या अपने चेक बुक पर जो नंबर लिखे हैं, या एप्लीकेशन कोई हम अप्लाई करते हैं तो आपके आवेदन पत्र पर एक नंबर आता है, जनरेट होता है, वहां पर जो नंबर लिखे हैं वे असल में भारत संघ के प्रशासनिक कार्यों में उपयोग किए जाने वाले अंक हैं।
जी। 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 अच्छा।
इसीलिए आप केंद्र सरकार के किसी भी कार्यालय के किसी भी दस्तावेज पर आप वो अंक देखते हैं और देखकर अनजाने में अचरज करते हैं कि सारा डॉक्यूमेंट, दस्तावेज हिंदी में है और आंकड़े अंग्रेजी में है।
जी। हाँ।
हा? ऐसे बोलने के लिए बोल देते हैं, लेकिन ये असल में भारत संघ के प्रशासनिक कार्यों के लिए स्वीकृत किए गए।
अच्छा।
और इसके बाद में फिर आर्टिकल 345, 346, 347 राज्य सरकार केंद्र सरकार के बीच में पत्राचार की भाषा, इसके बारे में चर्चा की गई है।
जी। जी।
आर्टिकल 347 में एक समुदाय को यह अधिकार देता है कि आप अपनी भाषा को मान्यता प्रदान करें, और
हम्म।
अच्छा।
इसी अधिकार के अंतर्गत चौदह भाषाएं पहले जो थी
से अब बाईस हो गई।
अब बाईस बाईस हो गई हैं, हाँ।
आठवीं अनुसूची में, अब वो बाईस हुई हैं। तो ये जैसे कि आप एक प्रश्न अभी आपने उठाया था कि भाई बहुभाषी देश और कैसे वो भाषाओं को हम मान देते हैं, सम्मान देते हैं, तो ये जनता के पास अधिकार है, जब कभी वो चाहते हैं तो वो समुदाय, एक समुदाय राष्ट्रपति को आवेदन दे सकता है और गुहार लगा सकता है कि हमारी भाषा को आप मान्यता प्रदान करें।
बिल्कुल। जी।
फिर उसकी अलग व्यवस्था है, अलग प्रक्रिया है।
जी।
इसके बाद आती है आर्टिकल 348, ये
अच्छा।
रिड्रेसल।
न्यायालय की भाषा।
अच्छा।
न्यायालय की भाषा में वहाँ पर उस समय जिस समय संविधान बना था और 1950 में लागू हुआ, और बनते समय में भी ये विचार रखा गया कि अभी भारतीय भाषाएं या हिंदी में कानून की शब्दावली नहीं है, तो हम 15 वर्षों तक, यानी आर्टिकल 345 3 में भी लिखा गया है कि 15 वर्षों तक हम अंग्रेजी को साथ में लेके चलेंगे और 15 वर्षों के बाद हिंदी को लागू करेंगे।
जी। जी। जी।
तो वहाँ पर न्यायालय की भाषा में न्यायालय के प्रयोजन के लिए, डिग्रियों के लिए, कार्रवाई के लिए, कार्यवाहियों के लिए अंग्रेजी का प्रयोग जारी रहेगा।
ठीक है। अच्छा। जी।
उसके बाद आता है आर्टिकल 349।
जी।
ये इसलिए मैं ये पॉइंट्स बता रहा हूँ कि ताकि जनता जो चमेली कार्यक्रम के माध्यम से हिंदी दिवस के उपलक्ष्य में कार्यक्रम देख रहे हैं, उन्हें ये छोटी मोटी जानकारी अवश्य होनी चाहिए कि हमारी भाषाओं के बारे में, हिंदी के बारे में संविधान क्या कहता है।
जी। होनी चाहिए, बिल्कुल। जी।
तो आर्टिकल 350 आपको ये अधिकार देता है कि आप कोई आवेदन किसी भी कार्यालय में कोई आवेदन भरते हैं, कोई ग्रीवांस देते हैं, शिकायत देते हैं, तो आप आपकी मातृभाषा में दे सकते हैं और या हिंदी में दे सकते हैं
जी। अच्छा। जी।
उसे इनकार नहीं किया जा सकता।
या अंग्रेजी में दे सकते हैं। अस्वीकार कोई अधिकारी या जहां आप आवेदन भर रहे हैं, जहां आप शिकायत दर्ज करा रहे हैं, वहां का अधिकारी रिसीवर एंड आपको अस्वीकार नहीं करेगा, मना नहीं करेगा।
जी। मना नहीं नहीं कर सकता।
ये प्रजा को, जनता को ये अधिकार दिया गया है, जनता को यह संविधान ने अधिकार दिया है।
ये मालूम होना चाहिए, ये हमारी बिल्कुल बिल्कुल।
और तीन सौ इक्यावन बहुत ही महत्वपूर्ण आर्टिकल है।
जी।
इसमें कहा गया है कि पूरे भारतवर्ष में राजभाषा के प्रचार प्रसार का जो दायित्व है वह संघ सरकार पर है।
जी। अच्छा।
संघ सरकार ये देखेगी कि भारतवर्ष में राजभाषा का प्रचार प्रसार हो और इसका प्रचार प्रसार इस तरह से किया जाए कि इसकी जो मूल संस्कृति है या मूल तत्व हैं हिंदी के, ये इसे क्षति न पहुंचे और साथ ही पूरे भारतवर्ष को एक सूत्र में बांधे, जिसे कहेंगे कि सामासिक संस्कृति, मिलीजुली संस्कृति अगर हम आम भाषा में बोले, कंपोजिट कल्चर को लेकर वो आगे बढ़े।
जी। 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 जी।
और जब कभी नया विषय आता है और उसकी शब्दावली बनाने की आवश्यकता पड़े, तब मूलतः संस्कृत से और गौणतः आठवीं अनुसूची में जो भाषाएं हैं उन भाषाओं से शब्द ग्रहण करें, देशज भाषाओं से शब्द ग्रहण करें और आवश्यकता पड़ने पर विदेशी भाषाओं से भाषाओं से आप शब्द ग्रहण कर सकते हैं।
जी। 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 ओके।
तो ये तो रही संविधान में जो आर्टिकल्स हैं इस पर विस्तार से चर्चा है। इसके बाद हिंदी की स्थिति को देखने के लिए राष्ट्रपति के आदेश पर आयोग बना और आयोग ने एक रिपोर्ट सबमिट की राष्ट्रपति को।
जी। जी।
उस पर एक समिति बनी जो आगे जाके संसदीय राजभाषा समिति के नाम से जानी जाती है, जिसमें राज्यसभा से 10 सदस्य और लोकसभा से 20 सदस्य उसमें होते हैं।
जी। अच्छा।
और यह समिति जो है, जो उस रिपोर्ट को उन्होंने स्टडी किया और फिर कुछ सिफारिशें दी राष्ट्रपति को।
अच्छा।
और राष्ट्रपति को सिफारिश देने के बाद 1960 में राष्ट्रपति जी ने उन आदेश जारी किया और जिसके आधार पर
राष्ट्रपति के आदेश आए।
जी।
आज आ, केंद्र सरकार के कार्यालयों में प्रशिक्षण की व्यवस्था है।
जी।
वहाँ पे एक हिंदी विभाग है, जो आप हिंदी विभाग की बात कर रहे थे, वहाँ पे मैं आ रहा हूँ।
अच्छा। जी, जी, जी।
तो हिंदी विभाग का एक सेटअप बना और फिर प्रशिक्षण की व्यवस्था बनाई गई।
जी।
और उसी समय यह भी देखा गया कि विधि की भाषा का विकास होना है तो उसके लिए एक सेटअप बनाया गया।
जी। अच्छा।
और साथ ही हमारे पास तकनीकी शब्दावली नहीं है, तो वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग बनाया गया है।
जी। ओह!
और आपको जानकर अच्छा लगेगा कि जो तकनीकी क्षेत्र में हमारे युवा लोग काम कर रहे हैं, उन्हें अगर कभी हिंदी में, अगर क्या उन्हें तो करना ही चाहिए, हिंदी में कोई लेख लिखना चाहते हैं, पुस्तक लिखना चाहते हैं, तो उनके लिए तकनीकी शब्दावली आयोग के साइट पर जाना है उन्हें, और
जी। जी।
हम्म।
वहाँ पर सारे फैकल्टीज के किताबें आप देखने को मिलेंगी, ग्लॉजरीज देखने को मिलेंगी।
ओह!
वहाँ से आप शब्दावली ले सकते हैं, वहाँ से पुस्तकों से आप वाक्य संरचना ले सकते हैं।
वाओ!
लाखों शब्द उसमें आप देख मिलेंगे आपको, तकनीकी शब्द जो हिंदी और अंग्रेजी के शब्द वहाँ पर मिलेंगे आपको।
फैंटास्टिक।
और साथ ही आ, आ, केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो की स्थापना हुई
अच्छा।
जी। और फिर उसी आदेश में राष्ट्रपति महोदय ने यह आदेश दिया कि भारतवर्ष की जो सारी भाषाएं हैं, जो 22 भाषाओं की हम बात कर रहे हैं, पहले 14 थी फिर अभी 22 हुई है, इनके प्रचार प्रसार के लिए, उन इसके समृद्धि के लिए, वृद्धि के लिए भी वहाँ पर उन्होंने आदेश दिया 1960 में।
जी। जी। जी।
और फिर उसके बाद में आ, कुछ एजिटेशन हुआ, देश में हिंदी को लेकर।
जी, जी।
असल में ये एक राजनीतिक एजिटेशन मैं मानता हूँ, एक राजभाषा अधिकारी होने के नाते, एक आ, हिंदी के हिंदी का प्रेमी होने के नाते कि आ, हिंदी अन्य भाषाओं को नुकसान पहुंचाएगी या दक्षिण भारत की भाषाओं को नुकसान पहुंचाएगी, इस तरह से एक राजनीतिक आंदोलन और फिर जनता को रोजी रोटी
जी। <laughs> जी।
कमानी है तो उससे उन्हें थोड़ा सा दुख पहुंचता है कि भाई हमारी भाषा में अगर हमें रोजी रोटी नहीं मिलेगी तो फिर हमें नुकसान होगा।
बिल्कुल।
संस्कृति की भी बात आती है कि हमारी संस्कृति, हमारी भाषा, तो फिर उस आंदोलन के चलते और हिंदी के प्रचार प्रसार के रुकने के अंदेशे, यानी अंदाज़ा ऐसा हुआ कि हिंदी का प्रचार प्रसार नहीं होगा, तो उन्नीस में अधिनियम बना जो कि तीन सौ उनचास आर्टिकल 349 अधिकार देता है कि आप अधिनियम बना सकते हैं।
बिल्कुल। जी। जी।
तो उन्नीस में अधिनियम बना और अधिनियम के चलते जो है हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए और रास्ता खुला है और उसके बाद अधिनियम को लागू करने के लिए नियम बने हैं।
जी। हम्म।
उन्नीस सौ छिहत्तर राजभाषा नियम 1976, आप आपके स्टूडियो में भी आप देख सकते हैं, जगह जगह पर नामपट लिखे हुए हैं, हिंदी और अंग्रेज़ी में लिखे हुए हैं।
जी। जी।
आप दूरदर्शन के बाहर देखेंगे या किसी केंद्र सरकार कार्यालय के बाहर देखेंगे, नाम द्विभाषा में होते हैं,
त्रिभाषा,
जी।
हिंदी और अंग्रेज़ी में। तो ये जो व्यवस्था है वो राजभाषा नियम 11 की वजह से ये व्यवस्था है और इस तरह से हिंदी का प्रचार प्रसार आगे बढ़ रहा है।
जी।
अधिनियम और नियम बहुत ही ताकत देते हैं एक हिंदी अधिकारी को कि वे अपने कार्यालय में वो हिंदी के प्रचार प्रसार का काम करते हैं।
वेरी नाइस। जी।
और आपने एक बहुत अच्छी बात ये उठाई कि यहाँ पे दक्षिण भारत में
जी।
प्रतिरोध।
कि कार्यालयों में काम करने वाले हिंदी के प्रति कैसे वे आकर्षित होते हैं या फिर विरोध करते हैं, प्रतिरोध और समर्थन दोनों हमें दिखाई देते हैं।
जी। जी।
जो भाषा के प्रति लगाव महसूस करते हैं वे चाहे वो हिंदी हो, चाहे तेलुगु हो, चाहे बंगाली हो या चाहे उड़िया हो, तमिल हो।
जी।
यहाँ केंद्र सरकार के कार्यालयों में आप देखेंगे कि भारतवर्ष से अलग-अलग प्रांतों से लोग आते हैं, हाँ, और काम करते हैं, एक जगह काम करते हैं, एक छतरी के नीचे काम करते हैं।
लोग आते हैं, बिल्कुल।
तो वहाँ पर जब उन्हें संप्रेषण करना होता है, चूँकि वो अंग्रेज अंग्रेजी माध्यम से पढ़कर आए तो शुरू में अंग्रेजी में शुरू करते हैं और जैसे ही उन्हें लगता है कि हम कहीं अटक रहे हैं, सहजता से हिंदी में हिंदी में डाइवर्ट हो जाते हैं, हिंदी में आ जाते हैं और हिंदी में आपस में बातचीत करते हैं।
जी। जी। <laughs> जाते हैं। जी। अच्छा।
बैठकों में भी हम देखते हैं कि वो शुरू तो अंग्रेजी से करते हैं, फिर वो हिंदी में आ जाते हैं और हिंदी में चर्चा करने लगते हैं।
जी।
तो एक तो है संविधान की जिम्मेदारी, संविधान ने जो अधिकार दिए हैं, अधिकारों के साथ साथ जो जिम्मेदारियां दी हैं उसको जो समझकर हिंदी के प्रति दायित्व निभाते हैं और साथ में भाषा प्रेम, ये दोनों की मिली जुली जुगलबंदी से जो है हिंदी का प्रचार प्रसार होता है।
जी। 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 जी।
और हिंदी दिवस ऐसे अवसरों पर हम अलग अलग कार्यक्रम करते हैं जिसमें अन्य भाषाओं को अधिक प्रोत्साहित किया जाता है।
जी। जाता है।
और राजभाषा विभाग जो गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है, वे भी विभाग से भी हमें निर्देश प्राप्त होते रहते हैं कि आप जहाँ तक हो सके वहाँ तक भाषा को सरल बनाकर अन्य भाषाओं को आकर्षित करें।
जी। बहुत आपने इतने सारे पॉइंट्स जो बताए हैं, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनली, ये एज अ सिटीज़न हमें ये सब मालूम होना चाहिए। मतलब हमारी भाषा को लेकर जो एक आ, आ, मैं बोलती हूँ अंडरस्टैंडिंग में जो गैप्स है, मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं बोलूँगी, अंडरस्टैंडिंग में जो गैप्स है, शायद हम वो कहीं ना कहीं समझने की कोशिश नहीं करते क्योंकि हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इतने बिजी हो जाते हैं। बट कॉन्स्टिट्यूशन में हमारी भाषा को लेकर हमें जो ड्यूटीज़ और राइट्स दिए गए हैं वो as a citizen, as an Indian citizen हमें पता होना चाहिए। आज की डेट में हमारी सरकार और क्या कोशिश कर रही है आ, हिंदी की भाषा को आगे बढ़ाने के लिए? किस तरह के, जैसे आप बता रहे थे, सम्मेलन का आयोजन करती है, पिछले दो साल से ही ये इनिशिएटिव स्टार्ट हुआ है, ऐसे और कौन से इनिशिएटिव्स हैं हमारी गवर्नमेंट के जो आ, हिंदी को और डीप रूटेड लेके जाने के लिए? आपने जो हमें बताया वो एक कॉरपोरेट सेटअप है, वो एक एजुकेशनल सेटअप है, वो एक ऑफिस सेटअप है, बट जब तक हम हिंदी भाषा को मूल रूप से ग्राउंड लेवल पर, चाहे वो स्कूल्स हो या चाहे वो बोलचाल में हो, फिल्म्स के माध्यम से हो, मीडिया के माध्यम से हो, जब तक हम अपने अंदर उस भाषा को नहीं बसाएंगे तब ये हो रहा है। बट जैसे ऋषभ जी ने बताया कि बहुत स्लो है, मतलब सौ साल हो गए, बट हो रहा है, बट बहुत स्लो। तो अब हमारी गवर्नमेंट और क्या कर रही है और क्या कदम उठाए हैं इस इसको आगे ले जाने में?
देखिए, आपने ग्रास रूट पर ले जाने की बात आपने उठाई है, तो स्कूलों में त्रिभाषा सूत्र है जहाँ पे आप राज्य की भाषा, मातृभाषा एक तरह से, फिर हिंदी और अंग्रेज़ी की पढ़ाई की व्यवस्था आपके पास है।
जी, जी।
सरकार, चूँकि लोकतंत्र की बात मैंने पहले भी कही है, और जनता जिस ओर जाना चाहती है उसके लिए छूट है, यानी उनके पास अधिकार है कि आप मातृभाषा में पढ़ सकते हैं या हिंदी में पढ़ सकते हैं या अंग्रेज़ी में पढ़ सकते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन त्रिभाषा सूत्र को प्रभावी रूप से अगर लागू किया जाए तो मैं समझता हूँ कि मातृभाषा और फिर हिंदी को अवश्य ही बढ़ावा मिलेगा।
जी।
अभी नई शिक्षा नीति आई है, नई शिक्षा नीति 2020 आई है और इसके चलते हुए स्कूलों में, कॉलेजों में, विश्वविद्यालयों में, इवन आईआईटी में भी, हाँ, तो हिंदी माध्यम से पढ़ने की व्यवस्था बन रही है।
जी। अच्छा। जी।
और इंजीनियरिंग की पढ़ाई भी, उच्च शिक्षा भी आप हिंदी माध्यम से ले सकते हैं, इसकी भी व्यवस्था की जा रही है, लोगों को आकर्षित किया जा रहा है।
जी। जी।
और भारत सरकार यह प्रयास कर रही है कि आप अपनी मातृभाषा को लेके चले आगे और राष्ट्रभाषा को आगे लेके चले, उसके साथ में चले, उस भाषा में काम करें।
जी। जी।
और योजनाओं की आपने बात कही अभी, तो भारत सरकार की ये योजना है कि केंद्र सरकार के कार्यालयों में जो अन्य भाषी हैं या हिंदी बिल्कुल भी नहीं पढ़ पढ़कर आए हैं, यानी कुछ स्कूलों में होता है हिंदी नहीं होती है, आठवीं कक्षा तक केंद्रीय विद्यालयों में होता है कि वो आठवीं कक्षा तक हिंदी पढ़ते हैं, ऑप्शन है आपके पास।
जी। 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 जी।
तो कुछ विद्यार्थी छात्र जो है आठवीं कक्षा तक हिंदी पढ़ते हैं, फिर आगे हिंदी नहीं पढ़ते, फिर आगे तकनीकी क्षेत्र में आगे जाते हैं।
नहीं पढ़ते। जी।
तो जो कार्यालयों में अधिकारी कर्मचारी आते हैं, टेक्निकल पढ़ाई करके आते हैं, उनके लिए प्रशिक्षण की व्यवस्था है।
जी।
जैसे कि मैंने अभी कहा था, राष्ट्रपति के आदेश भी हैं इस पर कि सभी कर्मचारियों को जो हिंदी नहीं जानते हैं उनको प्रशिक्षण देना है हिंदी का, और उसके लिए इंसेंटिव मिलता है उनको।
जी। अच्छा।
प्रशिक्षण करने के बाद कुछ राशि उनको इंसेंटिव के रूप में दी जाती है और फिर हिंदी में काम करने के लिए भी इंसेंटिव मिलता है।
ओह! अच्छा।
इंसेंटिव है।
ओह! वेरी नाइस.
विशेष रूप से अन्य भाषी वर्ग जो हिंदी से इतर भाषा भाषी है, उनकी मातृभाषाएं अन्य भाषाएं हैं, उनको प्रोत्साहित करने के लिए ये इंसेंटिव्स चलाए जाते हैं।
जी। जी। वेरी नाइस. जी।
और इसके अलावा राष्ट्रीय स्तर पर आप हिंदी में किताब लिखते हैं, हिंदी में कोई लेख लिखते हैं, तो उसको राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता मिलती है, पहचान मिलती है और अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन में उन्हें पुरस्कृत किया जाता है और लगभग डेढ़ लाख तक की राशि, धनराशि दी जाती है।
जी। जी। अच्छा। राशि, वाह!
ये केंद्र सरकार के कर्मचारियों को और अन्य नागरिकों को, भारत के नागरिकों को, ऐसे अलग-अलग वर्ग, अभी तो बहुत ही अलग-अलग विषय दिए गए हैं।
अच्छा।
यानी विधि के क्षेत्र में अगर आप पुस्तक लिखते हैं तो उसके लिए पुरस्कार है, प्रशासनिक के क्षेत्र में पुस्तक लिखते हैं, उसके लिए पुरस्कार है।
अच्छा। जी। ओह!
पहले एक जगह थे, राजभाषा गौरव पुरस्कार, राजभाषा कीर्ति पुरस्कार, इस तरह से पुरस्कार।
जी। जी।
राजभाषा कीर्ति पुरस्कार कार्यालयों को दिया जाता है, यानी जो कार्यालय हिंदी में अच्छा काम कर रहे हैं, उत्कृष्ट काम कर रहे हैं, उन्हें दिया जाता है।
अच्छा। जी। जी। जी।
और जो पुस्तक लेखन का काम कर रहे हैं तकनीकी क्षेत्र में, अलग अलग विषयों पर, करंट अफेयर्स पर किताब लिखते हैं आप, पर्यावरण संरक्षण पर किताब लिखते
जी। जी। अच्छा।
हम्म।
हैं, रसायन विज्ञान पर पुस्तक लिखते हैं, भौतिक विज्ञान पर पुस्तक लिखते हैं, तो उन्हें पुरस्कार किया जाता है और सम्मान दिया जाता है, और ये राष्ट्रीय स्तर पर सम्मान दिया जाता है।
वाह। जी।
तो इस तरह राजभाषा विभाग के माध्यम से भारत सरकार प्रतिवर्ष कई सारे अधिकारियों को, कर्मचारियों को और नागरिकों को पुरस्कार देकर सम्मानित
जी। जी।
प्रोत्साहित।
करती है और हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए रास्ते खोलती है।
वेरी नाइस।
और आपने टेक्नोलॉजी में हिंदी की बात आपने कही है, तो आपने भी कभी हिंदी में काम किया होगा, तो बहुत वर्षों पहले जो है जब हम मेल करते थे एक दूसरे को, कोई सामग्री भेजते थे, तो आपके पास तो
जी।
यूनिकोड के आने से पहले।
हाँ, यूनिकोड के आने से पहले आप कुछ भेजते थे, हिंदी में कोई सामग्री भेज रहे हैं,
हम्म।
जी।
दूसरे व्यक्ति को रिसीवर एंड पे कुछ और जंक दिखाई दे रहा है।
जी, जी, जी।
तो लेकिन अभी भारत सरकार ने सीडैक के माध्यम से यूनिकोड नाम की व्यवस्था स्थापित की है और बहुत ही सुलभता से आप मोबाइल में, लैपटॉप में, कंप्यूटर
जी। जी, जी।
सभी भारतीय
बस आप कीबोर्ड
में सभी
भाषाओं में एक साथ काम कर सकते हैं।
चेंज करके आप हिंदी में टाइप कर सकते हैं, बिल्कुल।
एक साथ काम कर सकते हैं। और इतना अच्छा टाइपराइटर बनाया गया है।
हाँ।
आप जनता को मैं बताना चाहूँगा, जो दर्शक हैं चमेली के, वो जानकर अच्छा लगेगा इनको कि आप अगर एक कीबोर्ड सीख लेते हैं, कोई की, किसी एक भाषा का कीबोर्ड, तो आप भारत की तेरह भाषाओं में, लगभग तेरह भाषाओं में आप टाइप कर सकते हैं।
जी। ओह! अच्छा है।
सेम कीबोर्ड, सेम लेआउट, इतने वैज्ञानिक ढंग से ये कीबोर्ड बनाया गया है।
जी।
और हिंदी के लिए मैं बताना चाहूँगा, देवनागरी इंस्क्रिप्ट या देवनागरी, देवनागरी हिंदी ट्रेडिशनल, अगर ये कीबोर्ड आप सीख लेते हैं तो आप तेलुगु, मलयालम, तमिल, बंगाली, उड़िया, कोंकणी, मराठी,
जी। ओह!
नेपाली
असमी, नेपाली, इस तरह संस्कृत, हाँ, उर्दू, इस तरह से आप इन भाषाओं में, तेरह भाषाओं में आप बड़े आसानी से, सहजता से आप टाइप कर सकते हैं।
<laughs> अच्छा। टाइप कर सकते वाओ!
और आजकल तो इतने प्लेटफॉर्म आ गए हैं कि आप गूगल में जाते हैं या मोबाइल में देखते हैं कि आप अंग्रेज़ी में खोज रहे हैं, अगर आप अपने आपके मोबाइल को आपकी भाषा में आपने एनेबल करके रखा है तो वो पूछता है आप ट्रांसलेट करना चाहते हैं क्या, केवल एक क्लिक से वो सारी सामग्री आपके सामने आपकी भाषा में आती है।
जी। जी, जी। चाहते हैं क्या? हाँ। जी जी।
तो आपको कोई नहीं रोक रहा है आपको आपकी भाषा में काम करने के लिए।
जी।
तो इसके लिए आपको आपकी भाषा से प्रेम होना चाहिए।
मैं बस इसी पॉइंट पर आना चाह रही हूँ कि हमारी सरकार ने इतने हमें फैसिलिटीज़ दिए हैं, इतने हमें इंसेंटिव्स दिए हैं, इतना एक प्रोत्साहन दे रहे हैं कि आप हिंदी के प्रति, हिंदी में काम करिए, किताबें लिखिए, हम आपको पुरस्कार देंगे, सब करेंगे। क्या हम करना चाहते हैं? क्योंकि हम जैसे दोस्तों में भी अगर बैठे हैं या कहीं मान लीजिए आप फॉरेन चले गए, क्या आप इक्वली प्राउड हैं अपनी भाषा में बात करने में? क्या आपको गौरव महसूस होता है कि अरे हम हिंदी में बात कर रहे हैं, हम अपनी भाषा में बात कर रहे हैं? चाहे आप चीन चले जाइए, आप रूस चले जाइए, आप फ्रांस चले जाइए, जो उनकी एक मतलब भाषा है, फ्रेंच हो गई, चाइनीज़ हो गई, रशियन हो गई, वो अपना सारा काम भी उसी में करते हैं। और जब आप उनकी देश में जाते हैं, वो एक्सपेक्ट करते हैं कि आप भी ही उनकी भाषा में काम करें। हम अपने देश में ऐसा क्यों नहीं करते? क्या हम अपनी भाषा को लेकर वो गौरव महसूस नहीं करते? हम अपनी भाषा में बात करने से, काम करने से, बोलने में, लिखने में क्यों इतना कतराते हैं? और अपनी ही भाषा की आज जो खिचड़ी बन चुकी है, वो ऐसा क्यों हो रहा है? उस मतलब आप इस चमेली के माध्यम से आज जो दूरदर्शन पे हमारे दर्शक देख रहे हैं ये कार्यक्रम, आप उन्हें क्या बताना चाहेंगे कि अपनी भाषा से प्रेम करिए? आपका क्या संदेश है हमारी ऑडियंस को? ऋषभ जी आप बताइए।
देखिए, जो हमने बहुत शुरू में बात कही थी कि भाषा केवल विचारों के आदान प्रदान का माध्यम नहीं है, बल्कि भाषा हमारी सांस्कृतिक पहचान होती है, जिसे हम कहें कि हमारी एक राष्ट्रीय अस्मिता, जातीय अस्मिता जो है वह भाषा के साथ नत्थी होती है, गुंथी हुई होती है।
जी। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
और इसीलिए किसी भी समाज को जब कोई दूसरा समाज गुलाम बनाना चाहता है तो उसकी, अब संस्कृति तो अमूर्त है, संस्कृति को चोट पहुंचानी है तो संस्कृति को चोट पहुंचाने का तरीका है उसकी भाषा को चोट पहुंचाइए।
अच्छा। बिल्कुल। जी।
यानी आपके प्रश्न का उत्तर जो है वो यहां से निकलता है कि भारत में लंबे समय तक जो औपनिवेशिक शासन रहा कॉलोनियलिज्म के जो हम शिकार हुए, उस उपनिवेशवादी वातावरण में हमारे ऊपर शासन करने वालों ने, ब्रिटिशर्स ने
जी। जी।
यह कल्पना की, यह कामना की कि वे अनंत काल तक भारत में शासन करते रहें।
जी।
और इसके लिए वे इस प्रकार की शिक्षा नीति लाए
जो
जिसमें भारतीयों को भारतीयों की भाषाओं के लिए लज्जित होना सिखाया जाए,
उफ,
हमें हमारी संस्कृति के लिए लज्जित होना सिखाया जाए, हमें ये, हमें यह सिखाया जाए कि हमारी भाषाएं तो बहुत पिछड़ी हुई भाषाएं हैं।
अरे बाप रे। <laughs>
आज का जो बदलता हुआ एक कहें कि परिवेश है, वैचारिक परिवेश 19वीं शताब्दी में जो बड़ी तेजी से, जिसे आप ज्ञानोदय का काल कहते हैं, <laughs> उस काल में सारा का सारा ज्ञान, सारे ज्ञान की खिड़की क्या दरवाजे सब अंग्रेजी से खुलते हैं।
जी।
ये एक जो हमारे भीतर भरने की कोशिश की गई, और साथ ही यह कि हमारी भाषाएं, चाहे वो जिन्हें हम आधुनिक भारतीय भाषाएं कहते हैं, हिंदी, बांग्ला इत्यादि इत्यादि, या दक्षिण की भाषाएं, या इनकी पूर्वज भाषाएं, यानी जिन्हें हम प्राकृत और संस्कृत आदि के रूप में जानते हैं, कि साहब ये सब जो हैं गुजरे जमाने की चीज़ें हो गई हैं।
जी। जी। <laughs>
संस्कृत तो पूजा पाठ सिखाती है, तो आपने संस्कृत पाठशालाओं को बंद कर दिया, आपने उर्दू, अरबी, फारसी के मदरसों को बंद कर दिया, तो क्या हुआ?
बंद कर दिया।
जो भारतीय विद्यार्थी है उसकी अपनी संस्कृति तक पहुंच कट गई, वो नसें काट दी गई।
ट्रू। जी।
तो भाषा जो है वो यदि एक सांस्कृतिक ढांचा आप किसी देश का बनाएं तो उसकी रीढ़ भाषा से बनती है, क्योंकि भाषा में छोटी-छोटी चीजें हैं।
बिल्कुल।
मेरी भाषा में हम नमस्कार कहते हैं, पहले भी मैंने कई बार इस बात का उल्लेख किया है, और उसके उत्तर में हमें हमारे बड़ों से आशीर्वाद सुनने को मिलता है, जीते रहो, आयुष्मान भव।
बिल्कुल। जी।
क्या गुड मॉर्निंग के जवाब में गुड मॉर्निंग कहने से ये बात बन जाएगी?
नहीं। <laughs>
नहीं बनती।
ट्रू।
तो ये, ये, ये छोटी-छोटी चीजें, यानी जो हमारा नमस्कार और आशीर्वाद है, ठीक है, आप कहते हैं कि साहब अंग्रेजी के पास क्षमा, सॉरी और वो क्या है, thank you, ये दो शब्द हैं।
जी।
ये हमारे पास भी अपने ढंग से हैं।
हैं, हाँ।
हमारे यहाँ तो पूरा का पूरा एक पर्व होता है।
जी।
अगर आप जैन मत से सम, जो है परिचित हों, हाँ, और इस समय चल रहा है दस लाक्षण पर्व जो है, वह पर्युषण पर्व, दस लाक्षण पर्व चल रहा है कि जिसमें हम कहते हैं कि मैंने आपके प्रति यदि कोई अपराध किया है उसके लिए मैं क्षमा चाहता चाहती हूं सच्चे मन से, और सामने वाला भी यही कहता, हम एक दूसरे को क्षमा करते हैं।
मिच्छामी दुक्कड़म। <laughs> चल रहा है बस अभी, हाँ, चाहता हूँ। जी।
और लेकिन हमें बताया जाता साहब हमें तो क्षमा करना भी नहीं आता, हमें तो क्षमा मांगनी भी नहीं आती।
<laughs> जी।
तो ऐसा नहीं है, हमारे पास भी क्षमा है और अपने ढंग से है।
जी।
धन्यवाद का हमारा अपना तरीका है।
जी।
लेकिन चूंकि हम अपनी भाषाओं से कट गए, इसलिए हम इस संस्कृति से कट गए, और हमें यह महसूस कराया गया कि पहले तो ये कि हमें ये कहा गया कि आप अविकसित हैं, और फिर ये कि आप अविकसित इसलिए हैं कि आप तथाकथित विकसित भाषाओं को नहीं जानते,
जी। अच्छा। <laughs>
लिहाजा आप इन जो वर्नाकुलर भाषाएं उनको छोड़िए और आगे बढ़ जाइए। ये जो चीज़ है ये बड़ी घातक रही, और इसी का परिणाम हम आज तक इसके अवशेष जो हैं उन्हें ढो रहे हैं।
जी। जी।
आप देखें कि लगभग सौ वर्ष पहले या उससे भी अधिक पहले हमारे एक साहित्यकार ने कहा कि निज भाषा उन्नति अहै सब उन्नति को मूल, बिनु निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं को शूल। ये बात 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारतेंदु हरिश्चंद्र कह रहे थे, और भारतीयों को अपनी भाषा के प्रति प्रेम और स्वाभिमान जगाने की बात कर रहे थे।
जी।
तो अगर हमें आज अपने देश में हिंदी को राजभाषा के रूप में या दुनिया में विश्व भाषा के रूप में स्थापित करना है तो सबसे पहली चीज़ यह है कि हमें अपने देश से, अपनी संस्कृति से और अपनी भाषा से प्रेम करना, उस पर गौरव करना सीखना होगा।
हंड्रेड परसेंट अपनी भाषा। लास्ट क्वेश्चन बालाजी सर, आप मुझे ये बताइए कि आपका क्या मैसेज है आज हिंदी दिवस पे हमारी ऑडियंस के लिए? अपनी भाषा को हमें किस तरह से संभाल कर दिल में you know रखना चाहिए, आप क्या बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
जी आ, आ, सभी को तो आ, हिंदी दिवस की शुभकामनाएं मैं देना चाहूँगा संदेश के साथ। हीरक जयंती की इस राजभाषा की हीरक जयंती के अवसर पर।
जी।
और आपने बहुत अच्छा ये सवाल मेरे से किया कि मेरे विचार क्या हैं कि कैसे हम अपनी भाषा को लेकर आगे बढ़ सकते हैं।
जी।
तो आ, मैं सर की बात को आगे बढ़ाते हुए मैं कह, कहना चाहूँगा कि आप अपने परिवार में परिवार में अपनी मातृभाषा बोलें।
जी। वेरी वेरी
मैं एक उदाहरण यहाँ देना चाहूँगा मेरे अपने जीवन से ही कि मेरा बेटा जब एलकेजी यूकेजी में पढ़ता था उस समय में उसका जब रिपोर्ट कार्ड लेने के लिए उनकी माताजी गई तो सभी सब्जेक्ट्स में, विषयों में ए प्लस ए प्लस आया और अंग्रेजी में उसको ए आया, ए प्लस नहीं आया।
जी। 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 अच्छा।
तो माताओं की चिंता होती है कि भाई हमारा बेटा किसी से पीछे ना रह जाए, तो वो गई टीचर के पास और पूछा कि भाई सभी में ए प्लस आया और इसमें ए क्यों आया?
हाँ। हाँ।
तो टीचर ने बोला कि आप अपने घर में किस भाषा में बोलते हैं?
हम्म।
तो उसने कहा, माता ने कहा कि भाई हम मराठी में बोलते हैं या फिर हिंदी में बोलते हैं।
हम्म।
तो उन्होंने सुझाव दिया कि आप अंग्रेजी में बोला कीजिए, क्योंकि हमारी परीक्षाएं ओरल होती हैं, तो जब बच्चा अंग्रेजी में अच्छा कम्युनिकेट करने लगेगा तो वहाँ ए प्लस आएगा। तो घर में चर्चा हुई, तो मैंने कहा कि उसके जीवन को जीने के लिए जब वो बड़ा होगा, जब काम करेगा, जितनी अंग्रेजी की आवश्यकता है वो स्कूल लाइफ में उतनी अंग्रेजी वो आराम से सीख लेगा।
सीख लेगा।
लेकिन अगर हम घर में अपनी मातृभाषा नहीं बोलेंगे तो वो मातृभाषा भूल जाएगा। तो ए ए ही आने दीजिए,
अमेजिंग।
जड़ें कट जाती हैं।
लेकिन हम अपनी मातृभाषा को और हिंदी, क्योंकि हम हिंदी भी बोलते हैं घर में, मराठी भी बोलते हैं, तेलुगु भी बोलते हैं, तो इन भाषाओं को हम लेके चलेंगे और ए ए चलता रहे।
जी।
तो मैं ये कहना चाहूँगा दर्शकों से, श्रोताओं से, जनता से जो सुन रहे हैं, हमें देख रहे हैं, कि आप अपनी मातृभाषा को लेकर रहे चले आगे, मातृभाषा को अपने घर में ज़्यादा अवसर दें, मातृभाषा में बोलें, तो मातृभाषा और फिर देश की अन्य कोई भी भाषा हो अपने आप बढ़ेगी।
जी। जी।
तो मैं माताओं से निवेदन करना चाहूँगा एक तरह से, क्योंकि आ, माताओं मातृभाषा कहते हैं हम, पितृभाषा तो हमने कभी सुना ही नहीं।
जी। नहीं।
तो मातृभाषा जो माँ के मुख से बालक सुनेगा वो भाषा वो बालक सीखता है।
जी।
और स्कूल में भी टीचर्स माताएं ही हैं, तो टीचर से भी जो भाषा सीखता है बच्चा वो आगे लेके जाता है।
जी।
तो मैं माताओं से निवेदन करना चाहूँगा कि वो अपनी मातृभाषा में अपने बच्चों से बोले, गुड मॉर्निंग, हाय, बाय, यो, की जगह पर नमस्कार सिखाएं, शुभोदय सिखाएं, आशीर्वाद देना सिखाएं, आशीर्वाद बोलें।
जी। जी।
तो अगर ये संस्कृति को आप प्रसारित करेंगे घरों में तो अवश्य ही अपनी मातृभाषा और देश की भाषा आगे बढ़ेगी और वृद्धि करेगी, समृद्धि करेगी।
जी। हिंदी दिवस के आज के इस कार्यक्रम में हमने इतने खूबसूरत पॉइंट्स सुने हैं डॉक्टर बालाजी सर से, ऋषभदेव शर्मा जी से। आ, हम मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी ऋषभदेव जी आपका, आप हमारे स्टूडियो में आए, हमसे बहुत सारी बातें करी। आपसे बात करने में हमेशा ही एक अलग मज़ा आता है। आपकी बातें, आपकी आवाज़ बहुत बुलंद हैं, तो आप जिस जज्बे से और जिस पैशन से हिंदी के बारे में बात करते हैं वो कहीं ना कहीं मेरे दिल को तो ज़रूर छूती है। I am sure हमारी ऑडियंस तक भी आपकी वो बातें और आवाज़ ज़रूर पहुंचती है।
जी धन्यवाद।
डॉक्टर बालाजी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आप यहाँ पर आए और आपकी बातों में जो क्लैरिटी है, आपकी जो बातों का फ्लो है, वो देखकर मुझे बहुत मतलब बहुत मज़ा आया कि आप इतने सालों से जुड़े हैं इस काम से, वो एक अलग चीज़ है, बट आपका जो क्लैरिटी ऑफ थॉट है, जो भाषा को लेके प्रेम है, वो बहुत इजीली हमारी ऑडियंस को भी दिख जाएगा, हमें भी दिखेगा। और बहुत बहुत आपका धन्यवाद कि आपने हमें आज इतना समय दिया और हमसे बहुत इतनी खूबसूरत बातें करी। तो हिंदी दिवस की हमारे श्रोताओं को और हमारे व्यूअर्स को बहुत बहुत शुभकामनाएं। कोशिश करिए कि हम अपनी जीवन में हिंदी को लेकर कभी बोलने में संकोच ना करें, कभी ना शर्माएं। ये आपकी मातृभाषा है, ये हमारी वो भाषा है जब आप शांति से बैठे अपने आप से बात करें तो आप सोचिएगा आप हिंदी में ही बात करेंगे, आप अपनी मातृभाषा में ही बात करेंगे। अपनी भाषा को लेकर गौरव महसूस करें, प्रेम महसूस करें और हिंदी दिवस के इस अवसर पर आज हम एक शपथ लें कि हम अपनी भाषा में बात करने से कभी संकोच नहीं करेंगे और अपनी भाषा को लेकर उतना ही गौरव महसूस करेंगे जितना आज हम हमारी संस्कृति को लेकर करते हैं। तो आज हम आपसे विदा लेते हैं। दूरदर्शन यादगिरी की चमेली की इस प्रस्तुति को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबसे विदा लेती हूँ। नमस्ते।